एपिसोड एट के शुरुआत में हम देखते हैं जिन वांसू को मारने वाली थी, लेकिन तभी दोयोन वहाँ पर आकर उसे बचा लेता है। उसके पास कोई वेपन नहीं था, इसलिए वो वहाँ से एक चाकू उठा लेता है और उन दोनों के बीच में फाइट शुरू हो जाती है। ये फाइट सीन लिटरली बहुत अच्छा था। दोनों बिल्कुल प्रोफेशनल फाइटर्स लग रहे थे। दोयोन के सामने टिकना उसके लिए इतना ईजी नहीं था। वो उसका मास्क हटाकर चेक करने की कोशिश करता है, लेकिन वो भी काफी अच्छी फाइटर थी, इसलिए वो खुद को बहुत ही अच्छे से डिफेंड कर रही थी। लेकिन दोयोन मौका पाकर उसके हाथ पर अटैक कर देता है। उसी टाइम पर वो उस पर अटैक कर देती है, लेकिन एक टाइम ऐसा आता है जहाँ पर वो सीधा उसे पानी में फेंक देता है। उसके बाद वो शिप लेकर वहाँ से निकल जाता है। फिर हमें अगले दिन का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर वांसू उसके सामने बैठी थी। वो पूछता है कहीं तुम्हें चोट तो नहीं लगी? ये सुनकर वांसू इमोशनल हो जाती है। कहीं ना कहीं वो दोयोन को पसंद करने लग गई थी। वो कहता है मैंने तुमसे प्रॉमिस किया था कि मैं किसी भी हालत में तुम्हें प्रोटेक्ट करूंगा। इतना कहते ही वो दोनों एक दूसरे को किस कर लेते हैं। फिर अगले सीन में किम जैसे ही वहाँ पर पहुंचता है तो होटल की हालत देखकर बहुत डर जाता है, लेकिन वांसू को सही सलामत देखकर उसकी जान में जान आती है। थोड़ी देर में उसकी नींद खुलती है तो किम उससे पूछता है तुम पूरी रात दोयोन के साथ थी? वांसू बताती है कल हम पे अटैक हो गया था और दोयोन ने मेरी जान बचाई। फिर उन दोनों का साथ में फोटोशूट चल रहा था। उन्हें देखकर ये लगता नहीं था कि वो एक हैप्पी कपल नहीं है। वो दोनों पूरे टाइम एक दूसरे की तरफ ही देख रहे थे। जैसे किम ये चीज नोटिस करता है तो उससे बहुत गुस्सा आता है। फिर वो किम से बात करने के लिए आती है। वो उससे पूछती है क्या योंगमिन तुम्हारा नाजायज भाई है? ये सुनकर वो डर जाता है। तो वांसू कहती है तुम्हारे रिएक्शन से तो यही लग रहा है कि मेरा शक सही है, इसलिए तुम्हारी मॉम योंगमिन को पसंद नहीं करती। यहाँ से हमें फ्लैशबैक का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर दोयों ने वांसू से कहा था सबसे पहले तुम्हें किम से बात करना होगा, मुझे लगता है उन दोनों भाइयों के बीच में कोई सीक्रेट है, साथ ही में तुम्हें चेयरमैन के बारे में भी पूछना होगा। प्रेजेंट में वो किम से कहती है क्या तुम्हें पता है तुम्हारे डैड का डेथ ग्रैंड पैलेस में नहीं हुआ था? वो कहता है मुझे ये बात पता है, उन लोगों ने जानबूझकर ये बात छुपाई क्योंकि ये काफी शर्मिंदगी वाली बात थी। तो वांसू कहती है इसका मतलब उन लोगों ने तुमसे भी यही कहा? किम पूछता है तुम्हारा मतलब क्या है? वांसू कहती है क्या तुमने कभी ये सोचा है ऐसा भी हो सकता है कि तुम्हारे डैड का मर्डर हुआ हो? फिर अगले ही मोमेंट मीडिया में एक आर्टिकल रिलीज होता है जो देखकर मीरान बहुत चिल्लाती है। पता चलता है कि वो जिस डॉक्टर से अपना ब्यूटी ट्रीटमेंट करवा रही थी उसने बहुत बड़ा फ्रॉड कर दिया था। उसने मीरान को सौ रुपए की दवाई दो करोड़ में बेची थी। उन सारे लोगों को अरेस्ट कर लिया जाता है। पता चलता है वो लोग काफी टाइम से लोगों के साथ स्कैम कर रहे थे, यहाँ तक कि वो लोग डॉक्टर्स नहीं थे बल्कि वो लोग तो एक्टर्स थे। फिर अगले सीन में मिस्टर हान मीरान को दोयोन और वांसू के साथ वाली फोटोज दिखाता है। फोटो देखकर ऐसा लग रहा था जैसे वो दोनों कपल हो। कहता है हमें ये फोटोज मीडिया में रिलीज कर देना चाहिए, जैसे ये न्यूज बाहर आएगी आपके साथ फ्रॉड होने वाला न्यूज अपने आप ही दब जाएगा। फिर हान बताता है मुझे दोयोन के बारे में कुछ पता चला है, वो यहाँ पर किसी मकसद से आया था। कुछ टाइम पहले उसके दोस्त की मौत हो गई थी और उसका दोस्त चेयरमैन का डेथ इन्वेस्टिगेट कर रहा था। ये सुनकर मीरान पूछती है कहीं उसे तुमने तो नहीं मारा? तो हान कहता है तुमने मुझे कभी ऐसा कुछ करते हुए देखा है क्या? अब वो जैसे ही बाहर आता है तो वांसू को सही सलामत देखकर शौक हो जाता है। वांसू बताती है वहाँ पर एक बहुत बड़ा इंसिडेंट हो गया, किसी ने चोरी करने की कोशिश की, मैंने चोर को ऑलमोस्ट पकड़ ही लिया था लेकिन वो भाग गया। वांसू को जिंदा देखकर उसे बहुत गुस्सा आ गया था। वो जिन को बहुत मारता है, कहता है जब तुम्हारे पास जाने के लिए कोई जगह नहीं थी तब तुम्हें मैंने यहाँ पर लाया था, तुम तेरह साल की उम्र से फाइटिंग का काम कर रही हो, फिर तुमसे ये काम कैसे नहीं हो रहा है? तुम भूल गई क्या तुम्हारे पेरेंट्स चाइना में हैं, अगर उन्हें कुछ हो गया तो?
अगर तुम दोबारा से फेल हुई तो मैं तुम्हें उसी गटर में भेज दूंगा जहाँ से तुम आई थी। फिर अगले सीन में हम देखते हैं वांसो और दोयुन के अफेयर वाली न्यूज मीडिया में रिलीज हो जाती है। जैसे किम को इस बारे में पता चलता है तो वो मीरान पर बहुत गुस्सा करता है, पूछता है आपने ये सब क्यों किया, क्या आपने किसी से कहकर वांसो का पीछा करवाया था? मीरान कहती है मैंने ये सब इसीलिए किया क्योंकि इसके बिना वो कभी तुम्हें डिवोर्स नहीं देती। तो किम कहता है मैं खुद ही वांसू को डिवोर्स नहीं दूंगा। मीरान कहती है उन दोनों के बीच में अफेयर चल रहा है। तो किम कहता है वांसू आपकी तरह घटिया धोखेबाज इंसान नहीं है, धोखा देना तो आपका काम है। ये सुनकर मीरान उसे थप्पड़ लगा देती है, कहती है बिना मर्जी के उसे शादी करना पड़ा, उसे वही करना पड़ा जो उसके पेरेंट्स ने उसे करने के लिए कहा। किम कहता है चाहे कुछ भी हो, जब मैंने आपको और मिस्टर हान को साथ में देखा था उस टाइम पर आपको बुरा फील होना चाहिए था, तब जाकर मैं आपको माफ कर पाता, आपको अपनी हरकतों पर शर्म तक नहीं आई। मीरान कहती है आज हवाईन ग्रुप जहाँ पर भी है वो सब कुछ मेरी वजह से है, इस शादी के लिए मैंने खुद को सेक्रीफाइस कर दिया, ये पूरा हवाईन ग्रुप एक दिन तुम्हारा हो जाएगा। किम कहता है मुझे ये सब नहीं चाहिए, मेरा दिल तो टूट गया है ना, मैं वांसू से बहुत प्यार करता हूँ, लेकिन उसके सामने मैं अपनी फीलिंग्स कभी बता ही नहीं पाया, मुझे अपनी फीलिंग्स एक्सप्रेस करना आता ही नहीं है, सब कुछ आपकी वजह से हुआ है, मैं आज जैसा भी इंसान हूँ सारी गलती आपकी है, बचपन से ही मैं तकलीफ में जी रहा था, लेकिन आज भी कुछ बदला नहीं है, और आप वांसू की ऐसी फोटोज मीडिया में कैसे रिलीज कर सकती हैं, आपको ऐसा घटिया काम नहीं करना चाहिए था। वहीं पर हम तेरा को देखते हैं जो उनकी सारी बातें सुन रही थी, उनकी बातों से वो समझ गई थी कि किम सच में वांसू से प्यार करता है। ये सब देखकर कहीं ना कहीं उसे बहुत बुरा लगता है। फिर यहाँ से हमें फ्लैशबैक का एक सीन दिखाया जाता है जब किम वांसू से मिलने के लिए अफ्रीका आया था तब वो सच में उससे प्यार करने लग गया था, यानी कि उसने ये शादी बस मीरान के कहने पर नहीं की थी, बल्कि वो सच में वांसू को पसंद करता था। और जब वांसू की मॉम की डेथ हुई थी उस टाइम पर भी किम उन्हें देखने गया था। उसकी मॉम के डेथ के बाद वो उसे संभालने की कोशिश भी करता है, लेकिन वांसू अपने कोई इमोशंस दिखाती ही नहीं। वो कहता है जब उनके बच्चे की डेथ हुई थी उस टाइम पर भी तुमने मुझसे ठीक से बात नहीं किया था, तुम अपना कोई भी तकलीफ मुझसे शेयर क्यों नहीं करती? वांसू कहती क्योंकि मैं करना ही नहीं चाहती। किम कहता है क्या तुम मुझे माफ नहीं कर सकती, क्या ऐसा कोई तरीका नहीं है जिससे हम ये रिश्ता दोबारा स्टार्ट करें? वांसू कहती है ऐसा नहीं हो सकता है क्योंकि हम दोनों के बीच में प्यार बचा ही नहीं है। दूसरी तरफ हम तेरा को देखते हैं जो अपने बेटे को वहाँ से लेकर जा रही थी। उसकी मॉम पूछती है तुम यहाँ से जा क्यों रही हो? तेरा कहती है इस घर में उससे कोई प्यार नहीं करता, उसके यहाँ रहने से किसी को फर्क नहीं पड़ता, वो यहाँ पर रहे या ना रहे एक ही बात है। फिर अगले सीन में हम वांसू के भाई को देखते हैं। मिस्टर हान ने उसे जेल से रिलीज करवा दिया था। वो उससे कहता है तुम्हारे नाम पर जितने भी बैंक अकाउंट्स हैं मैं तुम्हें वो सारे पैसे दे दूंगा, लेकिन बदले में तुम्हें मेरे लिए काम करना होगा। दोयुन के पास फाउंडेशन के ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स हैं, वो डॉक्यूमेंट्स तुम मुझे ला कर दो। इसलिए वो दोयुन को मिलने बुलाता है। सबसे पहले वो पूछता है क्या तुम मेरी बहन को डेट कर रहे हो, तुम्हें तुम्हारी जगह पता होनी चाहिए। दोयुन कहता है तुम ये बात जानते हो, अगर हम सच में भी एक दूसरे से प्यार करते हैं तब भी हम साथ नहीं रह सकते क्योंकि वांसू मैरिड है। तो वांसू का भाई कहता है फाउंडेशन के डॉक्यूमेंट्स तो मुझे दे दो, अगर वो डॉक्यूमेंट्स बाहर आ गया तो फिर मेरी पूरी लाइफ खराब हो जाएगी। उन डॉक्यूमेंट्स को इसीलिए बनाया गया था ताकि सारा इल्जाम मुझ पे और वांसू पे आ जाए। दोयुन कहता है ये सच नहीं है, मैंने उस डॉक्यूमेंट को चेक किया है, वहाँ पर तुम्हारा या वांसू का नाम नहीं है, बल्कि वहाँ पर तो मीरान का नाम है। अगर वो डॉक्यूमेंट पब्लिक हो भी गया तो फिर मीरान अरेस्ट होगी। ये सुनकर वो चौंक जाता है। दोयुन कहता है वो डॉक्यूमेंट मिस्टर हान ने बनाया था, इसका मतलब क्लियर है, जो इंसान मीरान को हवाईन ग्रुप से निकाल कर हवाईन ग्रुप को टेक ओवर करना चाहता है वो मिस्टर हान है। यही सब पता करने के लिए दोयुन दोबारा से मिस्टर हान के रूम में जाता है। पिछली बार उसने उस क्लॉक में कैमरा लगा दिया था जिसके थ्रू वो लॉकर का पासवर्ड देख लेता है। लॉकर में हवाइन ग्रुप की जो सर्टिफिकेट्स थी, उस पर योंगमिन का नाम लिखा हुआ था। पता चलता है कि योंगमिन मिस्टर हान का बेटा था। वो सारे डॉक्यूमेंट्स का फ़ोटो क्लिक कर लेता है। तभी उसे बाहर से आवाज़ आती है। उसके अंदर आने पर दोयुन वहीं पर छुप गया था। मौका पाकर वो पीछे के दरवाजे से निकल रहा था। तभी वो सामने किम को देखता है, जो ड्रंक वाली हालत में मिस्टर हान से मिलने जा रहा था। इस तरफ़ दोयुन जैसे अपने रूम में पहुँचता है तो उसका सारा सामान बिखरा पड़ा था। तभी उसके पास पाक का मैसेज आता है। मैसेज में लिखा था, मुझे मिस्टर हान ने वो डॉक्यूमेंट्स तुम्हारे रूम से लाने के लिए कहा था। यहाँ से हमें फ्लैशबैक का एक सीन दिखाया जाता है, जहाँ पर दोयोन ने वांसू के भाई से कहा था, मैं तुम्हें वो डॉक्यूमेंट्स दे दूँगा, लेकिन मेरी एक शर्त है, मुझे इस बात का पता लगाना है कि आखिर ये सब कुछ किसने किया है। अगर वो डॉक्यूमेंट्स मिस्टर हान को मिल गया तो फिर तुम भी सेफ़ नहीं रहोगे। तो वांसू का भाई कहता है, अगर गलती से भी मुझे कुछ हो गया तो फिर तुम मेरी वाइफ से मिलने जाना, उसे मैंने पहले ही कुछ दे के रखा है। दूसरी तरफ़ किम हान से पूछता है, तुम्ही ने चेयरमैन को मारा है ना? क्या तुमने ऐसा इसीलिए किया क्योंकि मेरे डैड ने तुम्हारे बेटे को अच्छी ट्रीटमेंट नहीं दी? हान पूछता है, मेरा बेटा भी है? तो किम कहता है, योंगमिन तुम्हारा ही बेटा है ना? तो हान कहता है, लगता है तुमने कुछ ज़्यादा ही पी लिया है, योंगमिन तुम्हारा भाई है। किम कहता है, शायद तुमने ये सब इसीलिए किया ताकि लीगली पूरा हवाइन ग्रुप तुम्हारा हो जाए, इसी वजह से मेरे डैड ने पहले ही वो विल बना के रख लिया था, क्योंकि वो जानते थे कि तुम कुछ ऐसा ही करने की कोशिश करोगे, लेकिन तुम तब क्या करोगे जब पूरा हवाइन ग्रुप मेरा हो जाएगा। हान कहता है, तुम योंगमिन को कुछ भी मत करना क्योंकि वो तुम्हारा भाई है, अगर उससे कुछ भी हुआ तो फिर तुम नहीं बचोगे। किम कहता है, ये बात बहुत ही फनी है, जिसको थोड़ा सा भी क्लू होगा वो ये बात समझ जाएगा कि योंगमिन मेरा हाफ़ ब्रदर है। पता है क्यों? क्योंकि मॉम खुद ही उसे पसंद नहीं करती। ऐसा कौन सा रीजन है कि वो अपने खुद के बच्चे को पसंद नहीं करती? इसका रीजन ये है कि वो तुम्हें अपना नौकर समझती है, तुम बस एक मामूली से लॉयर हो जो उनके लिए नौकरों वाला काम करता है। ये सुनकर हान उसे थप्पड़ लगा देता है। तो किम कहता है, तुम्हें क्या लगता है योंगमिन को सच में पता नहीं कि तुम उसके डैड हो? वो सब कुछ जानता है, लेकिन फिर भी ऐसा प्रिटेंड करता है। पता है क्यों? क्योंकि वो भी तुम्हें अपना नौकर समझता है। हान कहता है, तुम्हें यहाँ से निकल जाना चाहिए। किम कहता है, मैं चला जाऊँगा, लेकिन मेरी एक बात ध्यान से सुन लो, अगर वांसू को कुछ भी हुआ तो फिर तुम या फिर तुम्हारा बेटा, दोनों में से कोई नहीं बचेगा। दूसरी तरफ़ वांसू की सेक्रेटरी उसे बताती है, पाक ने किम के कहने पर दोयुन को पकड़ लिया है। थोड़ी ही देर में किम वहाँ पर पहुँचता है। वो अपना राइफल दोयुन पे पॉइंट करता है, पूछता है, आखिर तुम वांसू से मिले क्यों, इसके पीछे क्या रीजन है? दोयुन कहता है, उसे अपने दोस्त के बारे में पता लगाना था, उसका किसी ने मर्डर कर दिया और वो इंसान हवाइन ग्रुप का ही है। तुम्हें क्या लगता है तुम्हारे डैड को किसने मारा था? किम कहता है, तुम्हारे पास कोई प्रूफ है क्या कि उसके डैड का मर्डर हुआ था? दोयुन कहता है, तो मुझे एक बात बताओ, अगर तुम्हारे डैड का मर्डर नहीं हुआ था फिर उसके फ्रेंड को मारने के लिए किसी को हायर क्यों किया गया? उसका फ्रेंड तुम्हारे डैड का डेथ इन्वेस्टिगेट करा था, यहाँ तक कि ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स में तुम्हारी मॉम का नाम है। किम बहुत गुस्से में था। इतने में वांसू वहाँ पर पहुँचती है। वांसू को बचाने के लिए दोयुन उसके सामने आ जाता है। इतने में वो कहती है, अगर तुम्हें मारना ही है तो मुझे मारो। किम पूछता है, तुम्हें हो क्या गया है, क्या तुम दोयुन से प्यार करती हो? तो वांसू हाँ कहती है। कहती है, पहले मैं बहुत ही कंफ्यूज रहती थी, लेकिन जब मुझ पर इतनी बार अटैक हुआ और दोयुन ने मेरी जान बचाई, तब जाकर मेरा माइंड क्लियर हुआ। हर कंडीशन में ये मेरे साथ था और मुझे पूरा भरोसा है कि तुमने चेयरमैन को नहीं मारा है, क्योंकि तुम ऐसे इंसान हो ही नहीं जो किसी का मर्डर करे, लेकिन हमें उस इंसान को ढूंढना होगा। वांसू की बातें सुनकर वो शांत हो गया था। फिर यहाँ से हमें दो हफ़्ते बाद का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पर मिस्टर हान यूएस की लॉयर से मिलने के लिए आया था। फ्लैशबैक सीन में हम देखते हैं, चेयरमैन ने मिस्टर हान से कहा था कि मैंने पहले अपना विल बना के रख लिया है, विल में क्या लिखा है इस बारे में कोई नहीं जानता। तुम इसका रीजन जानते हो कि आखिर मैंने ऐसा क्यों किया। विल में चाहे जो भी लिखा हो, तुम्हारे बेटे योंगमिन को कुछ भी नहीं मिलने वाला। तुम्हें क्या लगा मुझे पता नहीं चलेगा कि योंगमिन तुम्हारा बेटा है? उसे कैसे भी करके विल के बारे में जाना था, इसलिए वो उस लॉयर से दोबारा पूछता है, लेकिन वो उसे किसी भी हालत में नहीं बताती। फिर फाइनली यहाँ से हमें वही दिन दिखाया जाता है जहाँ पर चेयरमैन का विल डिस्क्लोज होने वाला था। लॉयर उस विल को पढ़ना स्टार्ट करती है। उस विल में ये लिखा था कि उनके पास बहुत सारे इलीगल स्लश फंड्स हैं, जिसका टोटल अमाउंट है 18 ट्रिलियन वॉन, जिसको अगर इंडियन करेंसी में कन्वर्ट किया जाए तो आता है हंड्रेड थाउजेंड करोड़। ये सुनकर मीरान के होश उड़ जाते हैं। वो कहती है उस आदमी के पास इतने पैसे आए कहाँ से? वो बताता है कि मैं सारा पैसा फाउंडेशन को दे रहा हूँ, जो फाउंडेशन वांसू के नाम पर था, और उन पैसों को तभी निकाला जाएगा जब वांसू खुद ही जाकर उन पैसों को विड्रॉ करेगी। वांसू के अलावा वो पैसे कोई और नहीं निकाल सकता। और इसी सीन के साथ एपिसोड एट यहीं पर खत्म होता है। अगर आप लोगों को मेरी एक्सप्लेनेशन पसंद आई हो तो आप लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you for watching.